चलिए आज किस वीडियो में हम लोग सीखेंगे घरों में इलेक्टिकल पाइप किस तरह फैलाए जाती है किस तरह फ्लोरिंग की जाती है इलेक्टिकल पाइप की दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक एक इंच की पाइप है इसे हम आप लोग को हाफ सेट मारना सिखाएंगे किस तरह हाफ सेट मारा जाता है कैसे पाइप को बैंड किया जाता है मैं उन संकर यादोरों आप लोग देख रहे हैं अपना यूटूब चैनल संकर यादो ओफिसल जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन गंटी को आल कर दें ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक एक इंच की हमारे पास पाइप है और यह स्प्रिंग है हाप सेट है और इस तरह स्प्रिंग को वापस हम बाहर निकाल लेंगे तो चलिए अब यहाँ पर हाप सेट मार दिये हैं आप लोग देख सकते हैं अब यहाँ से हम मेजर कर लेंगे पाइप को कितना पाइप को हमें रखना है और कितना काटना है यह सारी जनकारी आप लोगों को फूरी वीडियो मिलेगी अब यहाँ पर हमारी pipe यहाँ पर जॉइन करेंगे pipe को किस तरह जॉइन करते हैं किस तरह major करके काटते हैं तो यहाँ पर coupling already लगी हुई है अब यहाँ पर हम इसे काट लेंगे काटने के बाद अब यहाँ पर हम coupling से इसे जोड़ेंगे अब यहाँ पर pipe को हम काट दिया है यह जो तार है यह already हम पहले से इसमें डाल के रखे हुए है क्योंकि जब भी pipe की उपर slip का ढलाया होगा तब इसमें jam न हो जाए या भी तार न पास हो तो इसके लिए हम पहले से इसमें तार डाल दिये है आप लोग देख सकते हैं एक एक इंच का coupling है अब इस coupling को पहले हम इस तरह जो हमारी एक इंच की pipe है यानि पचीस एमेम की pipe और बीस एमेम की pipe दोनों को हम आप लोगो pipe join करना बताएंगे की तरह electrical pipe को join करते हैं अब यहाँ पर हम यह जो है gum है और इसे हम यहाँ पर लगाएंगे यह chemical एक तरफ से होता है और इसे यहाँ पर इस तरह जोड़ देंगे pipe यहाँ से हिलेगा नहीं अब इसके बाद जो यह hard वायर है इस pipe में हम डालके उस side निकाल लेंगे इसी तरह जितने भी यहाँ पर pipe लगी हुई है सारे pipe को half set मारेंगे air type में half set मारने के लिए आपको 20 mm की pipe जो होती है उसमें 20 mm की ही 20 mm का spring लगेगा और 25 mm का pipe में 25 mm का spring लगेगा तो चलिए अब यहाँ पर जो है उस side से हम खीच लेते हैं wire को wire को खीचने के बाद सारे pipe को इस तरह half set मारने के बाद हम subtle मारेंगे अब यहाँ पर जो है pipe को अच्छे तरह से solution लगा कि अच्छे तरह से हम यहाँ पर इस तरह round मार देंगे और जो हमारी pipe है उसके मुँपे हमें बरबट tape मारना है क्योंकि इसके अंदर कुछ भी मतलब cement बालू कुछ भी इसके अंदर न जा इसी तरह जितने भी pipe हैं सारे pipe को हम ale type मार लेंगे यह हमारे main divby main हमारा जो है divby addressing जहाँ पर होगा वहाँ पर यह pipe जाएगी अब यह pipe को हम अच्छे तरह से यहाँ पर saddle मार लेंगे अब saddle मारने के बाद जो है पट्टी मारेंगे saddle एक इंच का और पवने का saddle आता है लेकिन यहाँ पर aluminum पट्टी हम मारेंगे aluminum पट्टी को आप चाहे जितना बढ़ा सकते हैं अब यहाँ पर लगबग सारी pipe को हम connect कर दिये हैं जोड दिये हैं अब आप लोग को यहाँ पर दिखाते हैं हमारे पर चार pipe रह गई है पहले इस तरह अंदर भी लगाएंगे और pipe को उपर यह already जो हमारी pipe है pipe के अंदर coupling है और इस तरह हम अच्छे तरह से इसमें बैठा देंगे अब यहाँ पर अच्छे तरह से hopset मारके हम बैठा दिये तो सारे pipe आप देख सकते हैं लेक्टिशियन की wiring करने से पहले आपको piping करना आना जरूरी है piping करना आना चाहिए जब आपको piping करने आ जाएगा तो आपको wiring करना भी आ जाएगा आप देख सकते हैं यहाँ पर अब यहाँ पर हमारे पास 4-5 pipe और बची हुए है सारे pipe को इसी तरह हम connect कर लेते हैं यह देखे जो pipe हमारी आई हुए यहाँ से और यहाँ से pipe को आई हुए है और यहाँ से pipe सारे pipe को यहाँ से हम देखे ऐलमूनियम पट्टी यहाँ पर हम मार दिए है सडल मार दिए है लंबा सडल बनाके खुद मारे हुए है सारे pipe को इस तरह howsette मारके यहाँ पर पहुचा दिए है अब हम आप लोगों गुखाते हैं इस तरह इसका लेंटर किया जाता है, इसके उपर ड्लाईया कैसे होता है, देखें यहाँ पर केमकल पोता जा रहा है, इससे लिकीज नहीं होगा, और देखें पाइप जो आया हुआ हर जगह से, यह जो pipe डाइग्राम द्वारा जो है pipe को लाया जाता है अब देखें यह pipe यहाँ से गया हुआ है यल मारके हमारे meter room में चला गया है जहाँ पर हमारा meter room आएगा बिजली बिदुद का जो meter होता है वहाँ पर यह main डिपी इस जो ply के पीछे आएगा अब यहाँ से हम आप लोगों दिखाते हैं इस side से तो इस side से आ जाएए देखें यह जो pipe है यहाँ पर लिंटर हो गया already इसके उपर डलाईया हो गया pipe बाहर निकल गई है उस side अंदर का side pipe चला गया यहाँ से देखें तोड़ के pipe गई है pipe को अंदर देखें इतना pipe हम अंदर रखेंगे अब यह रहा हमारा main aim से भी और यह main पुरा aim से भी है और यहाँ पर जो है final dressing है और pipe हमारी यहाँ से लकड़ा जो लगा हुआ है यहाँ से हमारी कुछ pipe इस side से आएगी कुछ pipe इस side से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो cable है cable आया हुआ उपर से सबसे पहले आप लोगों को घर में piping करना आना चाहिए अगर आपको सही तरीके से piping करना आ गया तो आपको wiring करना आ जाएगा तो यह देखिए 25 mm और 20 mm की कहां कहां पर pipe डाली जाती है अगर wire जादा डालना है तो 25 mm की pipe डालेंगे अगर wire कम डालना है माली जी एक टीवी का wire डालना है तो 20 mm की pipe डालेंगे अगर उसमें 4-5 सरकीट डालना है तो 25 mm की wire डालेंगे 25 mm की pipe डालेंगे तो इस तरह half set मारके हम अच्छे तरह से यहाँ पर बैठा दियें, pipe को आप देख सकते हैं या सारी pipe को इसमें कुछ pipe हे 20 mm कियें और कुछ pipe हे 25 mm कियें हम wire के हिसाब से pipe को डालते हैं और दूसरे side हम आप लोग दिखा देते हैं इस side भी इस तरह जॉइन करके पटी मारके हम आगे ले लिए हैं बाकि सब जगा लेंटर इस उपर डलाईया हो गया है एक दम लेबल हो गया है पाइप अब इसके उपर जो है टाइल से बैटेगा अब आप देख सकते हैं पाइप कैसे कैसे गया हुआ आपको दिख रहा है अगर आप भी अपने घरों में फ्लोरिंग करना चाते हैं या दिवाल में कटिन करके पाइप डालना चाते हैं इस तरह तो आप आसानी से इस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से कर सकते हैं आपको band की जरूरत नहीं पड़ेगी आप इसी तरह spring से half set मार सकते हैं और piping कर सकते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा से जर्री मार के यहाँ पर piping डाल दिया गया और यहाँ पर piping डाल दिया गया नीचे से जो है कितने wire आने वाले हैं टेली फोन का और cat6 का टीबी का उसके बाद गीजर का उसके बाद AC का उसके बाद circuit plug point का फिर उसके बाद एकवागाट का मतलब total जितने भी गीजर हैं गीजर के सब अलग-अलग separate point रहेंगे कितने plug point का भी circuit इसमें आएगा light का circuit आएगा और आप देख सकते हैं यहाँ से इस तरह pipe दिख रही है और यह भी pipe गई हुई है और वहाँ पर pipe उपर हलका हलका दिख रही लेबल से pipe उपर हो गई है कोई बात नहीं यह फ्लोरिंग का है अगर आप छट में डलाईया के लिए pipe डालते हैं तो इस तरह नहीं चलेगा अब आगे हम आप लोगों को बताते हैं यह bedroom है और bedroom में इस तरह wiring की जा कम दिन तक चलता है और यहां पर देखे जरी मार्क हम ले लिए हैं तो आप लोगों को पूरे बिस्तार से हम बता दिये हैं कि जो घर के अंदर फ्लोरिंग में piping की इस तरह की जाती है लगबग आप एक दो pipe इक्ष्टरा डाल कर रखें जैसे कि यहां पर आप दिख सकते है दो pipe इक्ष्टरा डाल के रखें वे हैं तो आप लोगों के वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा और जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बिल आइकन गंटी कौल कर दे हैं इसी